नमस्कार छात्रों, Adhaan Classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स पर सबसे महत्वपूर्ण और शोध किए गए प्रश्न उत्तर प्रदान कर रहे हैं। करंट अफेयर्स पर यह हमारा 28वां वीडियो है। आपसे अनुरोध है कि बेहतर परिणाम प्राप्त करने के लिए पिछले वीडियो को भी वॉच करें। प्रश्न एक, लेस लेज ने घोषणा की कि किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है जो एक अभियान में अभिनय कर रहा है no Lay's no game. A Virat Kohli, B Rohit Sharma, C Shubman Gill, D Mahendra Singh Dhoni. सही उत्तर है डी महेंद्र सिंह धोनी। लेज ने महेंद्र सिंह धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है जो नो लेज नो गेम अभियान में अभिनय कर रहे हैं। प्रश्न दो, गुजरात के गांधीनगर में देश के पहले नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किसने किया है? A Amit Shah, B Narendra Modi, C Nitin Gadkari, D Mohan Bhagwat. सही उत्तर है ए अमित शाह। गृह मंत्री श्री अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर में देश के पहले नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किया। प्रश्न तीन, कौन सी कंपनी ने भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए डिजिकवच कार्यक्रम शुरू किया है? A Microsoft, B Google, C Amazon, D Tesla. सही उत्तर है बी गूगल। गूगल ने भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए डिजिकवच कार्यक्रम शुरू किया। प्रश्न चार, किस राज्य सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप पहल शुरू की है? A Punjab, B Haryana, C Nagaland, D Goa. सही उत्तर है ए पंजाब। पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए मिशन होप इनिशिएटिव शुरू किया है। प्रश्न पाँच, किस देश ने बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान का नाम हमून रखा है? A Bahrain, B Iran, C Indonesia, D Cuba. सही उत्तर है बी ईरान। ईरान ने बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान का नाम हमून रखा है। प्रश्न छह, किस देश ने अर्धचालक आपूर्ति श्रृंखला साझेदारी के लिए सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? A France, B Germany, C Singapore, D Japan. सही उत्तर है डी जापान। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जापान भारत सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखला साझेदारी पर भारत और जापान के बीच सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दे दी है। प्रश्न सात। एशियाई पैरा खेलों में पुरुषों की चक्का फेंक में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता? A Atul Saxena, B Neeraj Yadav, C Rakesh Behera, D Mohit Sinha. सही उत्तर है बी नीरज यादव। भारत के नीरज यादव ने एशियाई पैरा खेलों के पुरुषों के चक्का फेंक में स्वर्ण पदक जीता। प्रश्न आठ। अनुभव पुरस्कार 2023 फीट किस केंद्रीय मंत्री द्वारा दिया गया है? A Amit Shah, B Rajnath Singh, C Jitendra Singh, D Anurag Thakur. सही उत्तर है सी जितेंद्र सिंह। पेंशन और पेंशनभोगी कल्याण विभाग डीओपीपीडब्ल्यू ने वर्ष 2023 के लिए अनुभव पुरस्कार की घोषणा की है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा प्रदान किया गया अनुभव पुरस्कार। प्रश्न नौ। कौन सऊदी अरब के रियाद में सातवें फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में भारत की ओर से भाग ले रहा है? ए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, बी अनुराधा ठाकुर, सी निर्मला सीतारमण, डी महुआ मोइत्रा। सही उत्तर है ए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल रियाद, सऊदी अरब में सातवें फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में भारत की ओर से भाग ले रहे हैं। प्रश्न दस। भारत सरकार ने किस श्रेणी के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ शुरू की है? ए अनुसूचित जनजाति, बी अनुसूचित जाति, सी अन्य पिछड़ा वर्ग, डी छात्रों की सभी श्रेणियों के लिए। सही उत्तर है बी अनुसूचित जाति। अनुसूचित जाति के छात्रों के सामाजिक आर्थिक उत्थान और व्यापक विकास के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने लक्षित क्षेत्रों में उच्च विद्यालयों में छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ शुरू की है। प्रश्न ग्यारह। कृषि विश्वविद्यालय ने मोटापे और मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए पीबीडब्ल्यूआरएस एक गेहूं की किस्म विकसित की। ए हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय, बी हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय, सी राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय, डी पंजाब कृषि विश्वविद्यालय। सही उत्तर है डी पंजाब कृषि विश्वविद्यालय। हरित क्रांति में अपनी भूमिका के लिए जाने जाने वाले लुधियाना में पंजाब कृषि विश्वविद्यालय पीयू ने पीबीडब्ल्यूआरएस एक नामक गेहूं की एक नई किस्म विकसित की है।
गेहूं की इस किस्म में एमाइलोज स्टार्च की मात्रा अधिक होती है, जो टाइप दो मधुमेह और हृदय रोगों के जोखिम को कम करने के लिए जानी जाती है। प्रश्न बारह। किस देश की टीम ने जापान में 2023 में चौंसठवें अंतर्राष्ट्रीय गणितीय ओलंपियाड में दो स्वर्ण पदक जीते? ए भारत, बी चीन, सी जापान, डी फिनलैंड। सही उत्तर है ए भारत। जापान के चिबा में आयोजित चौंसठवें अंतर्राष्ट्रीय गणितीय ओलंपियाड आईएमओ 2023 जुलाई के 2 से 13 2023 में छह सदस्यीय भारतीय टीम ने दो स्वर्ण, दो रजत और दो कांस्य पदक हासिल किए और 112 देशों में से नौवें स्थान पर रही। प्रश्न तेरह। किस राज्य में प्रोजेक्ट गजा कोठा शुरू किया गया था? A Kerala, B Assam, C Bihar, D Gujarat. सही उत्तर है बी असम। असम ने बढ़ते मानवहाथी संघर्ष एचईसी मुद्दे को कम करने के प्रयास में प्रोजेक्ट गजा कोठा लॉन्च किया। अभियान में 1200 से अधिक व्यक्ति शामिल हैं और सहअस्तित्व को बढ़ावा देते हैं। प्रश्न चौदह। किस अभिनेता को चुनाव आयोग ईसी द्वारा राष्ट्रीय आइकन के रूप में शामिल किया जाएगा? A Aamir Khan, B Rajkummar Rao, C Sunny Deol, D Amitabh Bachchan. सही उत्तर है बी राजकुमार राव। अभिनेता राजकुमार राव को हिंदी फिल्म न्यूटन में एक सिद्धांतवादी सरकारी क्लर्क की भूमिका निभाने के लिए जाना जाता है, जो छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव कराने का काम करता है। प्रश्न पंद्रह। किस राज्य में बाल विवाह के खिलाफ अभियान सितंबर में फिर से शुरू किया गया था? A Manipur, B Uttar Pradesh, C Uttarakhand, D Assam. सही उत्तर है डी असम। फरवरी में इस तरह के आखिरी अभियान ने 4235 शिकायतों के बाद राज्य भर में हलचल मचा दी थी और बाल विवाह में शामिल होने के लिए तिरानवे महिलाओं सहित 3000 से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया था। प्रश्न सोलह। कार्लोस अल्काराज, जिन्होंने अपना पहला विंबलडन खिताब जीता, किस देश से संबंधित है? A Germany, B Spain, C Portugal, D Italy. सही उत्तर है बी स्पेन। स्पेन के कार्लोस अल्काराज ने सात बार के चैंपियन नोवाक जोकोविच को हराकर अपना पहला विंबलडन खिताब जीता। प्रश्न सत्रह। किसने 29 अगस्त 2023 को कौशल भवन, नई दिल्ली में लेट्स मूव फॉरवर्ड नामक एक उपन्यास कॉमिक बुक लॉन्च की है? A Amit Shah, B Dharmendra Pradhan, C Anuradha Thakur, D Rajnath Singh. सही उत्तर है बी धर्मेंद्र प्रधान। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान ने 29 अगस्त 2023 को कौशल भवन, नई दिल्ली में लेट्स मूव फॉरवर्ड नामक एक उपन्यास कॉमिक बुक लॉन्च की है। प्रश्न 18। स्वतंत्रता सेनानी शंकरैया को किस राज्य के मदुरै कामराज विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की मानद उपाधि मिलेगी? A Kerala, B Uttarakhand, C Tamil Nadu, D Rajasthan. सही उत्तर है सी तमिलनाडु। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने घोषणा की कि मदुरै कामराज विश्वविद्यालय स्वतंत्रता सेनानी और कम्युनिस्ट नेता एन शंकरैया को डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान करेगा, जो 102 वर्ष के हो गए। प्रश्न 19। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का विस्तार करने के लिए सरकार ने कितना पैसा आवंटित किया है? ए बीस हजार रुपये करोड़, बी तीस हजार रुपये करोड़, सी चालीस हजार रुपये करोड़, डी पचास हजार रुपये करोड़। सही उत्तर है बी तीस हजार रुपये करोड़। सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पोर्टल का विस्तार करने के लिए तीस हजार रुपये करोड़ आवंटित किए हैं। प्रश्न 20। भारतीय वायुसेना अधिकारी एयर मार्शल साधना सक्सेना नायर को 23 अक्टूबर 2023 को सैन्य अस्पताल सेवा एमएचएस का महानिदेशक डीजी बनाया गया। A Mandeep Kaur, B Hema Desai, C Sudha Nair, D Vaishnavi Bhargava. सही उत्तर है सी साधना नायर। सुधा नायर इस पद को संभालने वाली देश की पहली महिला अधिकारी बन गई है। प्रश्न 21। गगनयान मिशन टीवीडी एक परीक्षण उड़ान का उद्देश्य क्या था? ए अंतरिक्ष यान को स्थिर करने और पृथ्वी के वायुमंडल में पुनः प्रवेश के दौरान इसे कम करने में ड्रॉप पैराशूट के प्रदर्शन का मूल्यांकन करना। बी विभिन्न उड़ान स्थितियों के तहत चालक दल के भागने की प्रणाली और पैराशूट आधारित मंदी प्रणाली का आकलन करने के लिए। सी पृथ्वी जैसी वायुमंडलीय स्थितियों का अनुकरण करने और चालक दल की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए। डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है ए गगनयान मिशन टीवीडी एक परीक्षण उड़ान को अंतरिक्ष यान को स्थिर करने और पृथ्वी के वायुमंडल में फिर से प्रवेश के दौरान इसे कम करने में ड्रॉप पैराशूट के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए डिजाइन किया गया था। प्रश्न 22। जो भारत का एकमात्र बैंक है जो ग्राहकों को खाता संख्या के रूप में किसी भी नाम का उपयोग करने की अनुमति देता है?
A Axis Bank, B ICICI Bank, C Indian Overseas Bank, D Indian Bank. सही उत्तर है सी इंडियन ओवरसीज बैंक। प्रश्न तेईस। अमेरिका ने किस देश को मिसाइल घटकों की आपूर्ति करने के आरोप में तीन चीनी फर्मों पर प्रतिबंध लगाया? ए भारत, बी चीन, सी पाकिस्तान, डी बांग्लादेश। सही उत्तर है सी पाकिस्तान। अमेरिका ने पाकिस्तान को मिसाइल कलपुर्जों की आपूर्ति करने के आरोप में चीन की तीन कंपनियों General Technology Limited, Beijing Luo Luo Technology Development और चांगझोउ उटेक कंपोजिट कंपनी पर प्रतिबंध लगाया है। प्रश्न चौबीस। वर्तमान में स्मारक मित्र योजना निम्नलिखित में से किस मंत्रालय से संबंधित है? ए जनजातीय मामलों का मंत्रालय, बी संस्कृति मंत्रालय, C Ministry of Earth Sciences, D पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। सही उत्तर है बी संस्कृति मंत्रालय। वर्तमान में स्मारक मित्र योजना संस्कृति मंत्रालय से संबंधित है। पहले यह पर्यटन मंत्रालय के अधीन आता था। प्रश्न 25। किस भारतीय खिलाड़ी ने अबू धाबी मास्टर्स बैडमिंटन 2023 महिला एकल खिताब जीता? A Ankita Raina, B Unnati Hooda, C Aditi Sinha, D PV Sindhu. सही उत्तर है बी उन्नति हुड्डा। भारत की युवा बैडमिंटन खिलाड़ी उन्नति हुड्डा ने अबू धाबी मास्टर्स 2023 महिला एकल बैडमिंटन खिताब जीत लिया है। उन्होंने फाइनल में सामिया इमाद फारूकी को हराया। Thanks for watching this video. Hope you will find this video useful. Please like, share and subscribe this YouTube channel to get latest videos on current affairs and other topics for various competitive exams.